इस video में बताएंगे कि chain sprocket का साइज कैसे निकालते हैं, प्रैक्टिकली दिखाएंगे 100%। तो बने रहिए video में अंत तक। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel technical shadab sir में। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, chain sprocket में जो हमारी चैन होती है उसका साइज, जो एक पिन है और जो आगे वाली उसकी पिन होगी, यानी कि दोनों पिनों के सेंटर के बीच की जो हमारी दूरी होगी उसको मेजर करके हम उसका साइज निकाल सकते हैं। वो जितना भी आएगा वो उतने ही साइज की हमारी चैन होगी और उसी के हिसाब से उसका sprocket होगा। चलिए मैं आपको लाइव दिखाता हूं। तो ये देखिएगा, ये हमारा sprocket है और मैं इसको मेज़र कर रहा हूं, यानी कि इसका पिच मेज़र करूंगा। पिच किसे कहेंगे? जो एक टीथ से और दूसरे टीथ तक बीच की जो दूरी होगी, यानी कि एक टीथ के सेंटर से दूसरे टीथ के सेंटर तक जो हमारी दूरी होगी उसको हम पिच कहेंगे और वो हमारी इस मेजरिंग टेप से मेज़र कर लेंगे। तो ये हमारा एक इंच का sprocket है, तो आप देखिएगा इसका जो साइज है वो एक इंच आएगा। ये देख सकते हैं, ये हमारा पूरा पूरा एक इंच आ रहा है। तो ये हमारा sprocket एक इंच का है, तो इसकी चैन भी एक इंच होगी, यानी कि chain sprocket का साइज एक इंच होगा। बड़े आसानी से देख सकते हैं। देखिए, ये मेज़र करने का सही तरीका ये होता है। बाकी आप इसके टॉप से भी मेज़र कर सकते हैं, लेकिन इसके अगर सेंटर से मेज़र किया जाए तो वो ज़्यादा बेटर होता है, क्योंकि पिच इसी से एक्यूरेसी आती है। ठीक है, तो हमारी एक इंच आ रही है। और इसी तरह इसी तरह हम चैन का साइज लेते हैं। चैन के साइज लेने का तरीका क्या है कि जो इसकी पिन होती है, देखिए इसमें पिन है, दोनों पिन के बीच की जो दूरी होगी, यानी कि एक पिन के सेंटर से दूसरे पिन के सेंटर की जो दूरी होगी वो हमारी चैन का साइज हो जाएगा। एक इंच आ रही है, आप देख सकते हैं ये पूरी पूरी एक इंच आ रही है। तो ऐसे हम chain sprocket का साइज निकाल सकते। तो आज की video में हमने chain sprocket के साइज प्रैक्टिकल के साथ में निकाल के बताया। वीडियो अगर थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, जो चैनल पे नए हो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नेक्स्ट video में हम नेक्स्ट technical टॉपिक लेकर फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।